आपने तो हैकर के बारे में सुना ही होगा ऐसे में कुछ हैकर अच्छे होते हैं जो अच्छा काम करते हैं और कुछ हैकर बुरे होते हैं जो बुरा काम करते हैं और कुछ हैकर ऐसे भी होते हैं जो अच्छा और बुरा दोनों काम करते हैं । आज की वीडियो में मैं इसी टॉपी के बारे में बात करने वाला हूँ। हैकर के टैप्स के बारे में कि कितने प्रकार के हैकर होते हैं। नमस्कार दोस्तो मैं निशान्त और स्वागत करता हूँ हमारी यूट्यूब चैनल Mr. टेकंड में। दोस्तो, वैसे तो hacker बहुत सारे tab कि होते हैं, बट इसे normally three tabs में रखा गया है पहला जो होता है, वो होता है white hat hacker, दूसरा होता है black hat hacker और तीसरा होता है gray hat hacker तो दोस्तो, मैं सबसे पहले white hat hackers के बारे में पताना चाहूँगा जैसा कि white hat hackers नाम से ही पता चलता है कि जो भी hacker white hat hackers की category में आते हैं वो legal काम करते हैं वो किसी भी तरह का illegal काम नहीं करते जिसे किसी भी user का नुकसान हो white hat hackers किसी भी user का data को तब तक hack नहीं करते जब तक उनके पास कोई legal permission ना हो आपने देखा होगा कि जो भी बड़ी companies होती है या IT companies होती है उनकी security high label और heart security होती है यह सारे security white hacker के थूरू provide की जाती है और बड़े-बड़े company अपनी data के security के लिए real trend white hat hackers को hire करती है इसके बाद जो दूसरा hacker होते है वह है black hat hacker जैसे अच्छे कामों के लिए white hat hackers होते है वह साहीं बूरे कामों के लिए black hat hackers होते है इस category में जितने भी hacker आते हैं वह सारे बूरे काम करते है यानि वह ऐसे काम जो illegal हो जैसे bank के detail चुराना, password hack करना, आपके bank के account को खाली करना या बीना user की permission के किसी भी computer या laptop को hack करना यह सारे काम black hat hackers करते हैं जो की illegal या गैर कानूनी है यह सारे काम चोरी चुपे करते हैं अगला और तीसरा type है grey hat hacker जैसा की नाम से पता चल रहा है यह ना तो black hat hacker होते हैं और ना ही white hat hacker यह दोनों hacker की combination होते हैं यानि इस category में जितने भी hacker होते हैं वह legal काम भी करते हैं और illegal काम भी करते हैं depends करता है उनके mood में कि वह किस तरह के काम करना चाहते हैं grey hat hacker आपके account को save भी कर सकते हैं और hack भी कर सकते हैं तो दोस्तो आपको पता चल गया होगा कि hacker के types कितने होते हैं और वह कौन कौन से category में रहते हैं दोस्तो अगर आपको hacker के बारे में deeply से detail चाहिए तो आप comment में बता सकते हैं कि आपको कौन से hacker के बारे में वीडियो चाहिए और क्या आप hacking के बारे में और जाना चाहते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो comment section में आप अपना comment कर सकते हैं तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक करें